नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका डेली करेंट अफेर्स सीरीज में आज हम 3031 जनुरी 2023 के करेंट अफेर्स के बारे में जानेंगे आपको इसकी पीडियोप हमारे टेली गाम चैनल पर मिल जाएगी अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो स क्यों चलते हैं आज का पहला कोश्चन है दिल्ली के मुगल गार्डन का नाम बदल कर क्या कर दिया गया है चार आप्शन आपके सामने दिये गये हैं इसका सही आंसर है ऑप्शन ऑप्शन भी अमरित उद्यान केंदर सरकान ने 28 जनुरी को नई दिल्ली के राश्पति भव में मुगल गार्डन का नाम बदल कर अमरित उद्यान कर दिया है भारत की आजादी के 75 सार पूरे होने के उपलक्ष में अमरित महस्व की थीम को ध्यान में रखते हुए केंदर सरकान ने मुगल गार्डन का नाम बदल कर अमरित उद्यान किया है केंदर सरकान ने पिछले स साल दिल्ली के प्रतिष्ठित राजपत का नाम बदल कर करतव व्यपत भी कर दिया था चलिए अगला कोश्चन देखते हैं अंडर नांटीन विमेंस टीट विश्वकब दोचर तेविस में इंगलेंड को फाइनल में साथ किकेट सहरापकार खिताब अपने नाम किया है इसका इस अजयोजन इस्थल जो था वह था दक्षिन आफ्रिका भारत की जो सेफाली वर्मा की इनकी कप्तानी में यह खिताब भारत में जीती है भारत में महिला क्रिकेट में पहली बार ICC की ट्रॉफी जीती है इससे पहले जो सीनियर टीम थी सभी फॉर्मेट्स में तीन मौकों पर विस्वकप फाइनल में पहुंची थी पर कभी सीनियर टीम में कभी एक्चुली क्या है कि मुमंस ने कभी कोई एससी ट्रॉफी जीती नहीं थी जो अंडर नाइसस ट्रॉफी विमेंस वर्ल्ड कप है यह हमारी पहली ट्रॉफी है मुमेंस की चली अगली कोईशन पर देखते हैं निमन लिखित में से कीज देश ने होकी विश्वकप दो हजार तेविस का खिताब जीता है चार आप्श होकी विश्वकप दो हजार तेविस का सुभाराम जो है उरिशा में हुआ था जो 13 जन्वरी से चालू हुआ था और 29 जन्वरी को फाइनल मैच इसका खेला गया इस टूर्णामेन में दुनिया की 16 दिगग जो टीम ने हिस्सा लिया था होकी विश्वकप दो हजार तेविस का महिला उकल का खिताब किस ने जीता है िसका सहीना आंसर है uckt़्स ए आर्याना सबलंक को आज तेलिया ओपन 2023 में οराफर्फेलमाट। जोड़ी ने 27 जनवरई को मिस्रित ईल में खिताब जीता है यह जो है यह स्टेफनी और राफेल मोटास ने जो जीता है यह मिश्रित यूगल में जीता है और जो आर्याना सबलेंग का है इन्होंने महिला एकल में खिताब जीता है चली अगला कोशन देखते हैं हाल हमें लांच हुई भारत की पहली इंट्राजनरल कोविड-19 वैक्सिन का नाम क्या ह है चार आपके सामने दिएगा है इसका सही आंसर है इनकोवाइक केंद्रि स्वास्त मंत्री मंसुक मांडविया और विज्ञान और प्रद्योकिक मंत्री जितेंद्र शी ने भारत के पहली नेजल कोविड-19 वैक्सिन इनकोवेक को लांच किया है यहां देश की पहली नेज से दी जाने वाली वैक्सिन होती है उन्हों नेजल वैक्सिन कहते हैं चलिए अगला कोश्चन देखते हैं वर्स 2022 के लिए ICC मेंस क्रिकेटर ऑफ दे इयर के रूप में किसे चूना गया है चार आपके सामने है इसका सही आंसर है ऑप्शन भी बाबर आजम को ICC ने वर्स 2022 क सभी विजयताओं की घोशना कर दी है पाकिस्तान के जो क्रिकेटर है बाबर आजम ने मेंस क्रिकेटर ऑफ दे इयर और मेंस वंडे क्रिकेटर ऑफ दे इयर का आवर्ड जीता है इन्होंने दो आवर्ड जीते मेंस क्रिकेटर ऑफ दे इयर और मेंस वंडे क्रिकेटर ऑफ एर का चलिए अगला कोश्चन देखते हैं हाल ही में कितने परम विर्चक्र विजताओं के नाम पर अंड माननी को बारत समू का दूइप समू का नामकरण किया जाएगा सही आंसर है ऑप्शन भी 21 अगला कोश्चन है चीन के बाद ट्रेट प्लस वन समझाता चक्र सुरू करन चक्र सुरू करने वाला दूनिया का दूसरा देश बन जाएगा इसका उद्देश जो है परिचालन की दक्षता तेजी से धन प्रेशन सेयर वित्रन और सेयर बजार सहभाग्यों के लिए असानी लाना है 2001 तक जो था सेयर बजारों में सबताहिक निप्टन प्रणाली थी इसके बाद बजार टी प्लस थी के रेलिंग सेटलमेंट सिस्टम और फिर 2003 में टी प्लस टू में चले गए अब हम 2022 में जो है ट्रेट टी प्लस वन समझावता चक्र सुरू करने वाले दूसरे देश बने हैं अगला कोश्चन है इसका सही आंसर है अप्शन ए रेनुका सिंग ने 26 वर्सी भारती पेसार रेनुका सिंग ने इसकी महिला इमर्जिंग प्लेयर ऑफ दे यर 2022 का वाड़ जीत लिया है इनकी जो आउसत थी 14.88 के आउसत से 18 वंडे विकेट और 23.95 के आउसत से 22 T20 अंतर रास्ट विकेट लिये हैं तो इनका 18 विकेट जो था वंडे में था और 22 विकेट जो है इनका T20 में है चली अगला कोशन देखते हैं भारत के सबसे गहरे मेट्रो स्टेशन का निर्मान कहां किया जाएगा चार आप्शन आपके सामने इसका सही अंसर है पूने में यह आप इनकी फोटो देख सकते हैं जब यह कंप्लीट होगी तो यह ऐसे ही दिखेगी महरास्त के पूने में बर नहार मेट्रो इस्टेशन का सीविल कोट इंटर चिंटर इस्टेशन भारत की सबसे गहराई मेट्रो स्टेशन हुगा रिपोर्ट के बर है इस मेट्रो स्टेशन की जो गहराई होगा जमीं से तैसी criticism अई एक मिटर एप्रॉ्ट जो 108.59 फिट तक नीचे होगी चलिए अगला कोशन देखते हैं हाल ही में उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता सोलर प्रांट का उधगाटन कहां किया गया है ध्यान रखेगा यहां पर बोला गया उत्तर भारत का तो चार आपके सामने दिए गया है इसका सही अंसर है उप्शन स की चंडीगाड उत्तर भारत का सबसे बड़ा तैरता सोलर प्रांट का उधगाटन जो है वो चंडीगाड में किया गया है अगला कोशन देखते हैं भारत के पहले स्वादेशी मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम भार वैस का सफर टेस्टिंग किस आई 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 टी संस्था बार ओस निर्माण किया है जहां पे सब्सक्राइब किया है जहां पे भार का मतलब है बारत और ओस का मतलब है उपरेटिंग सिस्टम है केंद्री सिक्ष मंत्री धर्मेंद तद्रान और केंद्री संचार मंतरी अस्वनी वैश्टों थ्यूहत्comb आई आई साऊग्ट फेस्टिवल की फोटोस है ये नागलेंड के कोहिमा जीले में दुसोमा गाउं में जनवरी 2023 को वार्सिक ओरेंज फेस्टिवल 2023 का तीसरा संसकरण मनाया गया महत्सो का आयोजन बागबानी क्रिसी ग्रामिण विकास भूमि संसाधन और कोहिमा स्मार सिटी भी भाग द्वारा किया जा रहा है संत्रा उत्पाद को की कड़ी महनत को उजागर करने एवं उपज बेचने के लिए बजार से जोड़ने की सुईधा प्रदान करने के लिए जो है यह महत्सो मनाया जाता है चलिए अगला गोशन देखते हैं किस देश के राश्पती अब्दुल्फता अल्सीसी चोहत्तरवे गंतंत्र दिवस समाहरों में मुख्य थिति के रूप में शामिल होंगे इसका चार आप्शन आपके सामने दिएग हैं इसी को इजिप्ट भी कह देते हैं इंगलिश में अगला कोश्चन है हाल ही में भारत अंतराश्टी विज्ञान महस्तो कहां शुरू हुआ है चार आप्शन आपके सामने दिए गया है इसका सहीं आंसर है ऑप्शन भी भोपाल में अगला कोश्चन देखते हैं एरो इं इसका सहीं आंसर है ऑप्शन ऑप्शन ए मुंबई में मुंबई में खाद 2023 को घाटन किया गया है जो 27 जन्वरी से 24 परी 2023 तक चलेगा और इसका जो फंक्शन हो रहा है वो ग्रामुद द्योग आयोग मुख्याले में चलेगा चलिए दोस्तों आज के लिए आपका प्रश आपके सामने दिए गये इसका सहीं जवाब आप हमें हमारे कमेंट बॉक्स में जरूर दें आज के लिए बस इतने ही दोस्तों आप हमारे साथ हमारे फेस्बुक द्वारा और हमारे टेलिग्राम के द्वारा हमसे जूड सकते हैं इस वीडियो की प्रेडिया आपको हमारे टेलीग्राम चैनल मिल जाएगी और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें खारून एकर्मी को धन्यवाद